Hey guys, welcome back to Vikram tutorial. सभी का स्वागत करते हैं। एनुअल इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2024 के क्वेश्चन को लेके आए हैं, जिसमें हम 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की बात करेंगे और सारे सब्जेक्टिव को जो है आपको दिखाने का प्रयास करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और इसमें जो भी दिक्कत होगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो पार्ट ए के अंदर में मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन है, जिसमें one to twenty five multiple choice type question है, इसमें वन वन मार्क्स है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is not a solid solution? Brass, bronze, hydrated salt और एरेटेड ड्रिंक्स। तो आपका एकदम आसानी से आप क्वेश्चन को का ऑप्शन ही छांट सकते हैं। इसका आंसर हो जाएगा एरेटेड ड्रिंक्स। इसका हिंदी भी देख सकते हैं, जो हिंदी वाले स्टूडेंट होंगे वो हिंदी देखेंगे। आइए देखते हैं question number two. What is the molality of solution found when 58.5 gram of NaCl is dissolved in 200 gram of water? इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो होगा आपका पाँच दुना यानी हो जाएगा 200 ग्राम, है ना, तो हो जाएगा दो पाँच जीरो, सॉरी पाँच सिर्फ हो जाता, ठीक है, पाँच एम स्मॉल एम हो जाता, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में ही नहीं दिया हुआ है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होना चाहिए। ऐसे मेरे अकॉर्डिंग जो हम पढ़ाने का एक्सपीरियंस से बता रहे हैं, इसका आंसर क्या आएगा, पाँच स्मॉल एम, लेकिन इसमें आंसर ही नहीं है तो इसका आंसर स्टार हो जाएगा, ठीक है, स्टार हो जाएगा। Which of the following is a colligative property? Question number तीन बोल रहा है, इसका आंसर हो जाएगा option number C, decrease in freezing point. Relative lowering of vapour pressure होता है, आपका एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट होता है, आपका डिक्रीज इन फ्रीजिंग पॉइंट या आपका डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट होता है, नहीं होता, होता है, और change in volume after mixing नहीं होता है, बल्कि आपका ऑस्मोटिक प्रेशर होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डिक्रीज इन फ्रीजिंग पॉइंट, क्योंकि इसी को हम लोग बोलते हैं डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट भी। और इसका हिंदी में आसानी से आप देख भी सकते हैं। वाष्प दाब का अपेक्षित अवनमन अनुसंख्यिक गुणधर्म होता है, क्वथनांक का उन्नयन होता है, हिमांक का अवनमन होता है और परासरण दाब होता है, जो कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी में देख पा रहे हैं। तो कभी-कभी जब हिंदी इंग्लिश समझ में नहीं आए तो आप हिंदी से भी समझ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, EMF of a cell with nickel and copper electrode will be. तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला होता है E zero cell equal to E zero R minus E zero R L, यानी ई जीरो आर मतलब हो गया जो बड़ा वैल्यू है तो zero point three four minus फिर माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव, तो हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, तो इतना हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव नाइन वोल्ट। और इसका हिंदी भी आप देख सकते हैं इसी तरह का दिया हुआ है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच, which of the following statement is true regarding a primary cell.
तो the electrode reaction can be reversed, तो प्राइमरी सेल में इलेक्ट्रोड रिएक्शन को रिवर्स नहीं कर सकते हैं। It can be recharge, इसको रिचार्ज भी नहीं कर सकते हैं। An example of primary cell is mercury cell, बिल्कुल सही बोल रहा है, मरकरी सेल एक प्राइमरी सेल ही होता है। An example of primary cell is nickel cadmium storage cell, तो nickel cadmium storage cell secondary cell होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सही बोल रहा है तो सही आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। हिंदी देख सकते हैं, ठीक है। Question number six, the unit of rate constant for the zero order reaction is, तो इसका हो जाएगा मोल पर लीटर पर सेकेंड। याद रखिएगा जीरो ऑर्डर वाला में हो जाएगा mole per litre per second, first order के लिए हो जाएगा आपका पर सेकेंड, और सेकेंड ऑर्डर के लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इसका क्या होगा। और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, a reaction in which reactant are converted into product follow second order can if concentration of reactant is increase by four times what will be the increase of rate of formation of P. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सिक्सटीन टाइम्स, यानी फोर का स्क्वायर हो जाएगा सोलह। और कैसे होगा इसका हम नेक्स्ट वीडियो में कभी बताने का प्रयास करेंगे। अब बढ़ते हैं next question, question number eight, what is the order of reaction of the graph of concentration versus time shown below. देखिए एक चीज बता देते हैं, बहुत ही सब चीज बता देंगे ताकि आपको दिक्कत ही एग्जाम में ना हो। अगर यहाँ पे एल एन या लॉग ए माइनस एक्स दिया रहता तो इसको फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में लेते, और यहाँ पे नहीं दिया तो इसका मतलब ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन में इसको हम लोग करेंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा जीरो ऑर्डर रिएक्शन, पहला ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को दिक्कत कहाँ होती है, ग्राफ व्राफ में कहाँ दिक्कत होती है, ठीक है। और हिंदी वर्जन वाले स्टूडेंट्स डरे नहीं, आपको इंग्लिश में देखें, हिंदी भी उसका नीचे में हम आपको दिखा भी देते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देख रहे हैं, value of T half for first order reaction is given as, तो इसका आंसर होगा zero point six nine three by K. तो सबको पता होगा, हर एक आदमी को पता रहता है T half zero point six nine three by K. और एकदम सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला भी है इसके केमिकल काइनेटिक्स का, और सबको याद रखते हैं। आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने पे आपको मिलेगा the elements with anomalous electronic configuration in the series, in the three D series. तो सबको पता है इसका क्रोमियम, क्रोमियम एंड कॉपर, ये दो होता है एनोमलस बिहेवियर शो करता है, और इसको सी वन सी टू किसी भी क्लास के लिए इंपॉर्टेंट ये माना गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Question number eleven, lanthanide contraction is due to increase in, इसका हो जाएगा आंसर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। क्या हो जाएगा? इफेक्टिव न्यूक्लियर। और लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन जो होता है उसके अंदर में एटॉमिक रेडियस डिक्रीज करता है, याद रखिएगा। क्या हो जाता है? एटॉमिक रेडियस डिक्रीज करता है। तो कभी-कभी ऐसा भी पूछिएगा, तो ये सब भी ध्यान रखना कि पूछ क्या रहा है, आंसर क्या होगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा प्रभावी नाभिकीय आवेश, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर बारह, which of the following complexes is homoleptic. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और ऑप्शन से छांट भी सकते हैं, देखिए ये सभी ऑप्शन में दिख रहा है, दो दो दिख रहा है, N H three C L two, H two O C L two, N H three C L two, और ए नंबर में दिख रहा है सिर्फ एन एच थ्री, इसका मतलब एक ही है। और जब एक ही प्रकार का रहता है तो होमोलेप्टिक उसी को कहते हैं, बाकी हेटेरोलेप्टिक हो जाता है। ठीक है, समझने का फेरा है ना, समझिएगा जितना केमिस्ट्री में ना उतना ही आपको इजी लगेगा। Next question thirteen, an example of bidentate ligand is, तो इसका हो जाएगा option number B C two O four two minus. ठीक है, ये बाइडेंटेट हो जाएगा और बाकी सब मोनोडेंटेट होता है। और एक तो और याद रखिए E N, ethane one two diamine, और ये दो ठो बाइडेंटेट याद रखिए, बाकी सब मोनोडेंटेट और एक हेक्साडेंटेट याद रखिएगा एडेटा। ठीक है, हेक्साडेंटेट का होता है एडेटा। अब है next question number fourteen, tertiary alkyl halide among the following. तो टर्सरी वाला आपको देखने से सेकेंडरी ब्यूटाइल अल्कोहल मतलब हो गया secondary alcohol, secondary alkyl halide, isobutyl chloride भी हो जाएगा आपका सेकेंडरी वाला ही। तो टर्सरी वाला three chloro three methyl pentane ये हो जाएगा टर्सरी। ठीक है, तो आप छांट सकते हैं, ऑप्शन से ही छांट लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं next question, question number fifteen, arrange the following compound compounds in increasing order of their boiling points. तो एकदम आपको दिमाग में रखना है कि सबसे ज्यादा जो होता है वो होता है प्राइमरी का, वन डिग्री अल्काइल हैलाइड का हो जाता है सबसे ज्यादा, उसके बाद टू डिग्री का, उसका थ्री डिग्री का। ब्रांचिंग स्टार्ट मतलब ब्रांचिंग से क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज करता है। तो आपका सबसे ज्यादा ब्रांच किसके अंदर में है, थ्री नंबर में, थ्री सबसे कम होगा तो थ्री हो जाएगा, फिर वन हो जाएगा और फिर लास्ट में टू हो जाएगा। सबसे ज्यादा क्या हो जाएगा आपका टू में, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ध्यान दीजिएगा एकदम, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, दिक्कत होगी तो पूछिएगा। तो देख पा रहे हैं यहाँ पे क्वेश्चन हिंदी में था ये। अब आगे बढ़ता question number sixteen, C six H five O H plus three H N O three conc equal to A plus three H two. तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल नहीं बनेगा, इसका आंसर हो जाएगा टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनॉल। इसमें भी ट्रिक है, ठीक है, बताएँगे नेक्स्ट वीडियो में कभी भी मौका में लगेगा तभी, फिलहाल आंसर बता रहे, इसका हो जाएगा टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनॉल। और थोड़ा सा दिमाग भी रखिएगा ना, काउंट करेगा ना तो टू फोर सिक्स जाएगा, अगर इसके जगह बी आर टू भी रहता तो टू फोर सिक्स ट्राई ब्रोमोफिनॉल रहता, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, छोटी छोटी चीज मगर मोटी बातें आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, मैं mark the correct order of decreasing acid strength of the following compounds. तो यहाँ भी देखिएगा एक चीज और बता दें, एनओ टू जो होता है अगर किसी भी आ, आ, चाहे फिनॉल या कोई भी चीज में रहेगा, एनओ टू जो होता है एसिडिक स्ट्रेंथ को बढ़ाता है और मिथॉक्सी ग्रुप जो होता है वो एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करता है। तो सबसे ज्यादा जो होगा वो बी वाला हो जाएगा, तो बी होगा ग्रेटर, फिर हो जाएगा ए और लास्ट में हो जाएगा सी। तो ए नंबर आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, समझिएगा तो आपको तुरंत ऑप्शन से आप छांट पाइएगा, ठीक है। जानिएगा ही नहीं तो कैसे आप कर पाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देख पाइएगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है in Clemmensen reduction carbonyl compound is reacted with, तो zinc amalgam plus S C L. Clemmensen में क्या लगता है, तो zinc amalgam plus S C L, Z N H G plus S C L, ये होता है, ठीक है, ये याद रखना है।
अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, the oxidation of toluene to benzaldehyde by chromyl chloride is called, तो उसको कहते हैं एटार्ड रिएक्शन, ठीक है, एटार्ड रिएक्शन कहते हैं रीमर टीमन। अगर देखिए एक एक रिएक्शन को बारे में जानिएगा ना तो आप आराम से ऑप्शन से ही छांट पाइएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा एटार्ड रिएक्शन अभी फिलहाल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, which of the following does not give aldol condensation reaction, तो एल्डोल कंडेंसेशन को नहीं देता है, तो एक बेंजल्डिहाइड नहीं देता और दूसरा आपका वो क्या बोलते हैं, आपका फॉर्मेल्डिहाइड नहीं देता है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, क्योंकि ये बेंजल्डिहाइड है, ठीक है, बेंजल्डिहाइड जो देता है कैनिजारो रिएक्शन देता है। Answer number option number B हो जाएगा, ठीक। Question number twenty one, one of the reagents for Sandmeyer reaction. देखिए सैंडमेयर रिएक्शन में C U B R, C U C N by H B R, sorry C U C N by S C N, C U B R by H B R और C U I by H I हम लोग यूज करते हैं। तो यहाँ पे आपका एक ही ऑप्शन दिख रहा है, B number C U B R by H B R, और C U by H B R जो होता है वो गेटरमैन रिएक्शन के लिए होता है। तो ये भी याद रखना। देखिए सब प्रैक्टिस की बात है, सब प्रैक्टिस कीजिएगा ना रिएक्शन का तो आपको अपने आप बुझाने लगेगा, एकदम दिमाग में घुस जाएगा ये सब चीज। अब है बाईस number question, Hinsberg reagent which is not used to test amines is, तो इसका आंसर हो जाएगा benzene sulfonyl chloride. Benzene sulfonyl chloride को ही हिंसबर्ग रिएजेंट कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन में। आगे क्वेश्चन में बोल रहा है ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज आर, तो ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज क्या होता है, एक दूसरे का आइसोमर होता है, आइसोमर्स ऑफ ईच, क्योंकि इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला अलग अलग होता है, बाकी सब तो ऐसे ही सेम होते हैं, ठीक है। इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला तो जानते ही होंगे, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, तो ये सब याद, याद रखते होंगे। अब है question number twenty four, curdling of milk is an example of, तो कर्डलिंग ऑफ मिल्क क्या है, किसका एग्जाम्पल है, तो ये हो जाएगा आपका एक ही एग्जाम्पल है डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन, ये बिल्कुल सही, ये सही है, तो याद रखना है, ठीक है। हर एक चीज को दिमाग में सेट करना है। तो डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन, और जब एक वाला जो रहता है वो वाला में भी डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन होगा। अब है लास्ट क्वेश्चन आज का, तो लास्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिख रहा है, base is not found, found in DNA, तो डीएनए के अंदर में यूरेसिल नहीं होता, यूरेसिल आरएनए के अंदर में होता है, और, और बाकी जो है आरएनए के अंदर में यूरेसिल होता है, डीएनए के अंदर थायमिन होता है। तो थायमिन वहाँ पे आरएनए दिया रहेगा तो थायमिन उसके अंदर में नहीं होता है, तो ध्यान रखना है, यूरेसिल आरएनए के अंदर में, थायमिन डीएनए के अंदर में, ये याद रखना है। तो चलो बाकी सभी तीन सेम रहता है। चलिए तो आज के वीडियो में इतना ही, लेकिन अभी थोड़ा सा बोले थे सब्जेक्टिव वाला भी दिखा देते हैं कि सब्जेक्टिव में क्या-क्या क्वेश्चन आया, उसके बाद हम वीडियो को अंत कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं।
कहाँ गई थी?
फुटबॉल है ना।
जी।
मेरी किसने थी?
आर्यन भैया कहाँ गए?
आ रहा है।
ठीक। बड़का उड़का।